सावन में द्वादश ज्योतिर्लिंग के दर्शन और पूजन का महत्व। सावन के इस पवित्र माह में जब भगवान शंकर के भक्त नंगे पांव पवित्र स्थलों से गंगा जल भरकर अपने भोले बाबा को चढ़ाने के लिए आतुर रहते हैं। आज हम आपको देश के उन प्रमुख तीर्थों के बारे में जहां भगवान शिव प्रकट हुए थे। सावन मास चल रहा है और इस मास में भगवान शिव की पूजा करने का विशेष विधान है। शिव पुराण में बताया गया है कि जो भक्त इस मास में हर रोज शिवलिंग की पूजा और सावन सोमवार का व्रत करता है, भगवान शिव उसकी सभी मनोकामनाएं पूरी करते हैं। सावन के महीने में लाखों शिव भक्त ज्योतिर्लिंग के दर्शन करने के लिए उज्जैन, काशी, हरिद्वार आदि समेत भारत के कई धार्मिक स्थलों पर जाते हैं। पुराणों में 12 ज्योतिर्लिंगों का वर्णन है। पुराणों के अनुसार भगवान शिव जहाँ-जहाँ प्रकट हुए उन स्थानों पर इनकी पूजा ज्योतिर्लिंगों के रूप में होती है। शिव पुराण के अनुसार ज्योति के रूप में भगवान शिव स्वयं यहाँ विराजमान रहते हैं। तो चलिए जानते हैं इन 12 ज्योतिर्लिंग के बारे में। हर हर महादेव। शिव पुराण के अनुसार जो व्यक्ति सुबह शाम इन 12 ज्योतिर्लिंगों का नाम लेता है उसके 7 जन्मों का पाप मिट जाता है। साथ ही वह जन्म मृत्यु के बंधन से मुक्त हो जाता है और मोक्ष को प्राप्त करता है। हर हर महादेव। somnath jyotiling. somnath jyotiling सौराष्ट्र गुजरात के प्रभास क्षेत्र में विराजमान है। इस प्रसिद्ध मंदिर को अतीत में 6 बार ध्वस्त और निर्मित किया गया था। यह मंदिर काफी समृद्ध था। महमूद गजनवी ने हमला कर इसे काफी नुकसान पहुंचाया था। इस समय जो मंदिर खड़ा है उसे भारत के गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल ने बनवाया था। इस ज्योतिर्लिंग को भारत ही नहीं बल्कि पृथ्वी का पहला ज्योतिर्लिंग माना जाता है।
श्री mallikarjun jyotiling. आंध्र प्रदेश के कृष्णा जिले में श्री मल्लिकार्जुन विराजमान हैं। श्रीशैल पर्वत पर स्थित इस मंदिर के पास कृष्णा नदी बहती है। इसे दक्षिण का कैलाश भी कहते हैं। शिव पुराण में बताया गया है कि इस ज्योतिर्लिंग के दर्शन करने से सभी पाप नष्ट हो जाते हैं और पूजा करने पर अश्वमेध यज्ञ के समान पुण्य फल की प्राप्ति होती है। mahakaleshwar jyotiling. महाकालेश्वर मध्य प्रदेश के मालवा क्षेत्र स्थित उज्जैन में विराजमान है। यह मंदिर शिप्रा नदी के तट पर स्थित है। उज्जैन को प्राचीन समय में अवंतिकापुरी कहा जाता था। यह एकमात्र शिवलिंग है जो दक्षिणमुखी है। यहाँ हर रोज सुबह होने वाली भस्म आरती पूरे विश्व में प्रसिद्ध है। omkareshwar jyotiling. omkareshwar jyotiling मध्य प्रदेश के मालवा क्षेत्र में नर्मदा नदी के बीच एक द्वीप पर है। उज्जैन से खंडवा जाने वाली रेलवे लाइन पर मोरटक्का नामक स्टेशन है। वहाँ से यह स्थान 10 मील दूर है। यहाँ ओमकारेश्वर और अमलेश्वर दो पृथक पृथक लिंग हैं, लेकिन ये एक ही लिंग के दो स्वरूप हैं। ओमकारेश्वर लिंग को स्वयंभू समझा जाता है। यह जो ज्योतिर्लिंग है वह ओमकार अर्थात ओम का आकार लिए है। इस वजह से इस ज्योतिर्लिंग को ओमकारेश्वर कहा जाता है। kedarnath jyotiling. केदारनाथ हिमालय केदार नामक पर्वत पर स्थित है। यह स्थान हरिद्वार से 150 मील और ऋषिकेश से 132 मील दूर उत्तराखंड राज्य में है। केदारनाथ धाम का वर्णन स्कंद पुराण और शिव पुराण में मिलता है। जिस प्रकार भगवान शिव का स्थान कैलाश का महत्व है, उसी तरह भगवान शिव ने केदार क्षेत्र को भी महत्व दिया है। श्री bheemashakar jyotiling. श्री भीमाशंकर पुणे से उत्तर भीमा नदी के किनारे सह्याद्री पर्वत पर विराजमान है। यह स्थान नासिक से लगभग 120 मील दूर है। सह्याद्री पर्वत के एक शिखर का नाम डाकनी है। शिवपुराण की एक कथा के आधार पर भीमाशंकर ज्योतिर्लिंग को असम के कामरूप जिले में गुवाहाटी के पास ब्रह्मपुर पहाड़ी पर बताया जाता है। कुछ लोग मानते हैं कि नैनीताल जिले के काशीपुर नामक स्थान में स्थित विशाल शिव मंदिर भीमाशंकर का स्थान है।
मान्यता है जो भक्त सूर्य निकलने के बाद इस ज्योतिर्लिंग के दर्शन करता है, उसके सभी पाप नष्ट हो जाते हैं। काशी विश्वनाथ ज्योतिर्लिंग। वाराणसी स्थित काशी के श्री विश्वनाथ जी सबसे प्रमुख ज्योतिर्लिंगों में एक हैं। गंगा तट स्थित काशी विश्वनाथ शिवलिंग दर्शन हिंदुओं के लिए सबसे पवित्र हैं। सभी तीर्थ स्थलों में काशी का विशेष महत्व है। मान्यता है कि प्रलय आने पर इस क्षेत्र की रक्षा के लिए भगवान शिव इसको त्रिशूल पर धारण कर लेंगे और प्रलय के टल जाने के बाद काशी को पुनः उसके स्थान पर रख देंगे। त्र्यंबकेश्वर ज्योतिर्लिंग। त्र्यंबकेश्वर ज्योतिर्लिंग महाराष्ट्र के नासिक जिले में पंचवटी से 18 मील की दूरी पर है। यह मंदिर ब्रह्मगिरी के निकट गोदावरी के किनारे स्थापित है। इस स्थान पर पवित्र गोदावरी नदी का उद्गम भी है। भगवान शिव का एक नाम त्र्यंबकेश्वर है। मान्यता है कि गौतम ऋषि और गोदावरी के आग्रह पर यहाँ त्र्यंबकेश्वर ज्योतिर्लिंग के रूप में भगवान शिव निवास करते हैं। वैद्यनाथ ज्योतिर्लिंग। वैद्यनाथ मंदिर झारखंड के देवघर नामक स्थान में है। शिव का एक नाम वैद्यनाथ भी है। इस कारण लोग इसे वैद्यनाथ धाम भी कहते हैं। यह एक सिद्धपीठ है। इस कारण इस लिंग को कामला लिंग भी कहा जाता है। यहाँ सावन में कावड़ियों की भीड़ उमड़ती है। श्री नागेश्वर ज्योतिर्लिंग। नागेश्वर ज्योतिर्लिंग गुजरात के बड़ौदा क्षेत्र में गोमती द्वारका के करीब स्थित है। नागेश्वर का अर्थ होता है नागों का ईश्वर। धार्मिक पुराणों के अनुसार भगवान शिव को नागों का देवता माना जाता है। नागेश्वर ज्योतिर्लिंग के बारे में बताया गया है कि इस शिवलिंग की अर्चना करने से भक्तों की सभी मनोकामना पूरी होती है। श्री रामेश्वरम ज्योतिर्लिंग। श्री रामेश्वर तीर्थ तमिलनाडु के रामनाथ जिले में है। यहाँ लंका विजय के पश्चात भगवान श्री राम ने अपने आराध्य देव शंकर की पूजा की थी। ज्योतिर्लिंग को श्री रामेश्वर या श्री रामलिंगेश्वर के नाम से भी जाना जाता है। हिंदुओं के चार धाम में यह धाम भी आता है। श्री Gheshneshwar jyotiling. श्री Gheshneshwar jyotiling महाराष्ट्र में दौलताबाद स्टेशन से 12 मील दूर बेरुल गांव के पास है। दूर से लोग इस ज्योतिर्लिंग के दर्शन करने आते हैं। उनको आत्मिक शांति मिलती है। भगवान शिव के 12 ज्योतिर्लिंग में यह अंतिम ज्योतिर्लिंग है।
सनातन धर्म में भोलेनाथ को मोक्ष के देवता के रूप में जाना जाता है। भारत में भगवान शिव के हजारों छोटे बड़े मंदिर हैं, लेकिन फिर भी भोलेनाथ के 12 ज्योतिर्लिंगों का महत्व सबसे ज़्यादा है। हिंदू पुराणों के मुताबिक इन ज्योतिर्लिंगों में भगवान शिव खुद ज्योति रूप में विराजमान हैं। कहते हैं कि जो भी भक्त दिन में कभी भी इन 12 ज्योतिर्लिंगों के नाम ले लेता है तो उसके मुक्ति मोक्ष के द्वार खुल जाते हैं। शिव पुराण के अनुसार जो व्यक्ति सुबह शाम इन 12 ज्योतिर्लिंगों का नाम लेता है उसके 7 जन्मों का पाप मिट जाता है। साथ ही वह जन्म मृत्यु के बंधन से मुक्त हो जाता है और मोक्ष को प्राप्त करता है। हर हर महादेव।